गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम इंजीनियरिंग कर्व का टॉपिक SPIRAL पढ़ेंगे। SPIRAL आज SPIRAL पार्ट थर्ड है, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स का पार्ट थर्ड। आज हम लोग SPIRAL के बारे में पढ़ेंगे। जो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, ताकि इस वीडियो से आपको भी फ़ायदा हो और बाकी लोगों को भी फ़ायदा हो। इसीलिए इस चैनल को SBTE पाठशाला को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग को भी फ़ायदा मिल पाए। आज हम लोग SPIRAL का आज का क्वेश्चन है कि draw a spiral of one convolution, take distance O P forty M M, take distance O P forty M M. यहाँ कह रहा है take O P distance forty M M, draw a spiral of one convolution. Next, next इसका जो आएगा वो डबल CONVOLUTION का भी आता है, वो, अ, वन एंड हाफ CONVOLUTION का भी आता है। वो अगले वीडियो में पार्ट फोर में हम पढ़ेंगे। फिलहाल हम वन CONVOLUTION के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ड्रॉ करते हैं सर्किल 40 एम एम रेडियस का, 40 एम एम रेडियस का एक सर्किल ड्रॉ करते हैं। 40 एम एम रेडियस का एक सर्किल ड्रॉ करते हैं 40 एम एम रेडियस का। उसके बाद उस रेडियस को, उस सर्किल को हम लोग 8 इक्वल पार्ट में बांटते हैं। 8 इक्वल पार्ट में बांटने के लिए आप लोग पहले से जानते होंगे या जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए हम क्या करते हैं, चूँकि हमारा जो सर्कल होता है वो 360 डिग्री एंगल बनाता है, तो हमें इसको 8 पार्ट में बांटना है। उसके लिए क्या करते हैं कि 360 डिग्री डिवाइडेड बाई 8, 360 degree divided by 8 means 45 degree. मतलब क्या है, वन डिवीजन 45 डिग्री आएगा। तो पहले क्या करेंगे, सर्किल ड्रॉ करेंगे, उसको 4 पार्ट में हम लोग डायमीटर मिलाएंगे तो हो जाएगा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, और उसमें हम लोग चांद की मदद से 45 डिग्री 45 डिग्री पे उसको डिवाइड कर देंगे और हमारा सर्किल 8 पार्ट में बढ़ जाएगा। उसके बाद जैसा कि आप वीडियो, वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पे जो सर्किल का जो सेंटर है उसको ओ दिए हैं और उसके, और उसके राइट साइड में हम लोग पी दिए हैं। यही जो डिस्टेंस है ओ पी, इसी को बोला है क्वेश्चन में कि 40 एम एम लेने के लिए, और वही हमारा स-, रेडियस है किसका, सर्किल का। अब क्या है, ओ से पी और उसके बाद पी से हम लोग 1 2 3 4 5 6 7 और 8, इस तरह से हम सर्किल का नेमिंग करेंगे, सर्किल का नेमिंग करेंगे और जैसे जैसे नेमिंग किया हुआ है उसी तरह से हम करेंगे ताकि जो हमारा क्वेश्चन होगा उसको बनाने में हमें प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो हमारा पार्ट इसमें जो करना होता है, अब हमको ओपी जितना पार्ट में सर्किल को डिवाइड किए हैं, जितना पार्ट में सर्किल को हम डिवाइड किए हैं उतना पार्ट में ओपी, बार बार हम बात कर रहे हैं ओपी जो क्वेश्चन में दिया है 40 एम एम, उस ओपी को भी हमको आठ इक्वल पार्ट में बांटना होगा। इस आठ इक्वल पार्ट में, में बांटने के लिए हमने ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन में आप लोग ने पढ़ा होगा कि अगर केस कोई लाइन है उसको हम लोग पाँच equal part, two equal part, three equal part, four equal part में बांटना होता है तो हम लोग एक्यूट एंगल से उसको एक्यूट एंगल लेकर के पांच पार्ट में पांच इक्वल और हम उसको पैरेलल खींच करके उसको डिवाइड करते हैं। बट यहाँ पे वैसे ही कर भी सकते हैं और वैसे नहीं करें तो यहाँ पे शॉर्टकट है, क्योंकि हमारा यहाँ पे इवन नंबर में फोर्टी है तो फोर्टी को हम लोग एट पार्ट में डिवाइड करेंगे, मतलब पाँच यानी पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का एक डिवीजन होगा। और इससे इसमें हम क्या करेंगे, स्केल की मदद से, स्केल की मदद से हम क्या करेंगे कि ओ से पी को point five centimetre, point five centimetre को आठ इक्वल पार्ट में हम डिवाइड करेंगे। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि जो हमारा ओपी है, यहाँ पे लिखा है OP can be divided by acute angle method, जो हम लोग इसके पहले डिस्कस कर चुके हैं। और अब देखिए ये जो ओपी अब हमारा point five, point five centimetre का एक ईच एंड एवरी डिवीजन हमारा कंप्लीट है। और जिस तरह से नेमिंग किया हुआ है, देखिए इधर से हम लोग जो राइट से है वह राइट से हम लोग पी, पी से वन की, ऐसे कोई लड़का आपको डाउट होगा कि अगर ओ से हम वन टू थ्री कर सकते हैं, अगर हमको इसका clockwise anti clockwise change, उससे कोई दिक्कत नहीं है। बट जो हमारा ये सेटिंग है कि इधर वन से है तो हम इधर से वन, ताकि हमको मेजरमेंट करने में और बनाने में आसानी हो, इसके लिए ऐसा अरेंजमेंट किया गया है। तो हम पी की तरफ से one two three four five six seven और एट, इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे by the help of acute angle और by the help of scale. अब एक each and every division point five centimetre का होगा और आप लोग इसको डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, अब हम डिस्टेंस लेते हैं और उसको हम लोग O one radius, O two radius, O three radius, O four radius, O five radius पे लेंगे। थर्ड स्टेप में क्या करते हैं, देखिए आपका वीडियो में ब्लिंक कर रहा है take O one distance from O P line and cut an arc on O one radius of circle. कहने का मतलब है कि जो हमारा ओ पी जो क्वेश्चन में दिया है, बार बार हम ओ पी पर बात कर रहे हैं, जो हमारा क्वेश्चन में दिया था कि ओ पी जो है कितना है फोर्टी एम एम है, तो हम लोग लेंगे ओ से वन, ओ से वन की दूरी कंपास की मदद से लेंगे। और देखिए हमारा ओ वन रेडियस है, सर्किल का ओ वन रेडियस है, उस ओ वन रेडियस पे क्या करेंगे, ओ को सेंटर मान के और ओ वन डिस्टेंस जो ओ पी लाइन पे लिए हैं उतना रेडियस का एक आर्क ओ, ओ वन पे काटेंगे। सिमिलरली ओ टू को ओ टू डिस्टेंस लेंगे, ओ टू डिस्टेंस लेंगे ओ पी वाले लाइन से कंपास की मदद से और O two, O two radius वाले लाइन पे आर्क काटेंगे और उसका नाम पी टू देंगे, जैसा कि आप, आपके वीडियो में दिख रहा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, ओ पी वाले लाइन पर ओ थ्री डिस्टेंस लेंगे, ओ थ्री को मेजर करेंगे, ओ थ्री को मेजर करेंगे और ओ थ्री रेडियस वाले लाइन पे आर्क काटेंगे। ओ फोर को मेजर करेंगे, ओ फोर को मेजर करेंगे कहाँ से, ओ पी वाले लाइन से, ओ पी से ओ फोर को मेजर करेंगे, डिस्टेंस लेंगे और O one O four radius पे काट लेंगे। सिमिलरली ओ फाइव को लेंगे, ओ फाइव डिस्टेंस लेंगे ओ पी वाले लाइन से और ओ फाइव रेडियस पे काट लेंगे। ओ सिक्स को, ओ, ओ सिक्स को मेजर करेंगे और ओ सिक्स रेडियस पे काटेंगे। ओ सेवन को मेजर करेंगे ओ पी वाले लाइन से और ओ सेवन पे काट लेंगे और ओ एट हमारा ओरिजिन है वहीं पे रह जाएगा और वहीं पे रह जाएगा। इस तरह से हम लोग P one, P two, P three, P four, P five, P six, P seven और P eight centre of the circle पे जाकर क्या करेगा, ओवरलैप करेगा। ठीक है, उसके बाद हम लोग इन सारे पॉइंट को, इन सारे पॉइंट को P one, P two, P three, P four, P five, P six को हम लोग क्या करते हैं कि स्मूथ कर्व से मिलाते हैं। इसी क, इसी सारे पॉइंट को जब हम मिलाएंगे स्मूथ कर्व से तो वही कर्व जो होगा वो स्पाइरल का कर्व होगा। उसके लिए हमारे पास फ्रेंच कर्व अवेलेबल होता है। फ्रेंच कर्व की मदद से सारे पॉइंट को मिलाया जाता है। अगर फ्रेंच कर्व नहीं है तो फ्री हैंड से ही हम लोग इसको मिलाएंगे और हम लोग स्पाइरल का फिगर देख पाएंगे कि SPIRAL कैसा होता है।
देखिए, जब हम लोग P one, P two, P three, P four, P five, P six, P seven, P eight को स्मूथ कर्व से मिलाएंगे तो इस तरह का कर्व हमको फाइंड आउट होगा। इस तरह का कर्व हमको क्या होगा, मिलेगा। इस कर्व को हम लोग SPIRAL, जैसे देखिए हमारा ये जो हम ब्लू कलर का आपको दिख रहा है, यही जो ब्लू कलर का है, ब्लू कलर का जो फिगर है ये वन CONVOLUTION का है। सेकेंड CONVOLUTION हम, अ, नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे, बट अभी हमारा फर्स्ट तो ये पी वन पी टू से होते हुए जो स्मूथ कर्व बनाए तो इस तरह का हमको फिगर मिला। जिनको उस प्रोसेस में थोड़ा दिक्कत होगा समझने में, इसको भी समझ लेते हैं। देखिए इस फिगर में O one, O two, O three, देखिए O one radius, O one distance ली, ओ वन रेडियस लेके ओ वन, ओ वन तक गया, फिर ओ टू रेडियस लिया तो दो रेडियस तक का आर्क, आर्क घुमा है, ओ थ्री है तो तीन तक जाके रुक गया, ओ फोर है तो फोर तक जाके रुक गया, ओ फाइव है तो पाँच, पाँच तक पूरा घुमाया है, छः है तो ओ सिक्स तक पूरा घुमाया है, ओ सेवन है तो ओ सेवन तक, और ओ एट है तो वहीं पर रह गया है। और फिर सारे पी से होते हुए सारे से क्या है, स्मूथ कर्व मिलाया है। तो ये भी प्रोसेस से हम बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आप ध्यान से देखिएगा कि जो ओ वन है तो O one, O one radius लेकर के और वन, वन वाले पॉइंट तक ही घुमाया, फिर ओ टू का है तो टू तक घुमाया, ओ थ्री है तो थ्री तक घुमाया, ओ फोर है तो फोर तक घुमाया, ओ फाइव है तो फाइव तक, तक, फाइव तक घुमाया, ओ सिक्स है तो ओ सिक्स, ओ सेवन तो ओ सेवन तक, ओ एट तो ओ एट तक घुमाया है। इस तरह से भी हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं। और उसके बाद सभी से हम क्या करेंगे, और स्मूथ कर्व मिलाएंगे तो हमको P one, P two, P three से जो कर्व मिलेगा वो SPIRAL का कर्व मिलेगा। धन्यवाद। जो लोग अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बाकी लोग इसको सीख पाएँ, बना पाएँ और एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स।
एग्ज़ाम में अच्छा मार्क्स लाएं और ख़ास बात, खूब प्रैक्टिस करें और खूब बनाएं, तभी ग्राफिक्स अच्छा होगा। धन्यवाद।